पति पत्नी के बीच यौन संबंध का एक लक्ष्य माता पिता बनना भी होता है। वात्सायन के कामसूत्र में संभोग की स्थितियों यानी पोजीशंस के बारे में बताया गया है, जिनका पालन करने पर आप बहुत जल्दी मां बनने का सुख प्राप्त कर लेगी। इन स्थितियों में सेक्स संबंध बनाते समय इस बात का ध्यान दिया गया है कि लिंग गर्भाशय के पास तक अच्छी तरह से जा सके, जिससे वीर्य इधर-उधर ना जा सके। यह सेक्स करने की सबसे आम पोजीशन होती है, लेकिन इसके फायदे अनेक होते हैं। इस पोजीशन में महिला नीचे लेटी रहती है और पुरुष उसके ऊपर होता है। इस सेक्स अवस्था में शुक्राणु को गर्भाशय तक पहुंचने में आसानी होती है। पुरुष और स्त्री दोनों को संभोग का पूरा आनंद भी मिलता है। स्त्री इस अवस्था में पुरुष के संपर्क में ज्यादा नजदीक आ पाती है। यह सेक्स पोजीशन मिशनरी की ही एक शाखा है। इस पोजीशन में भी स्त्री नीचे लेटी हुई होती है और पुरुष उसके ऊपर होता है, मगर फर्क सिर्फ इतना होता है कि स्त्री अपने पैरों को खोलकर मोड़ लेती है, जिससे स्त्री के कुल्हा और अधिक पास आ जाता है। सेक्स संबंध आसान करने के लिए कुल्हे के नीचे तकिया आदि रख सकते हैं। इस अवस्था में स्त्री चाहे तो पुरुष को और भी पास ला सकती है, जिससे लिंग अच्छी तरह से गर्भाशय के पास चला जाता है। इस अवस्था में भी पुरुष स्त्री के ऊपर होता है, किंतु इस सेक्स पोजीशन में स्त्री अपने पैरों को पुरुष के सिर के ऊपर उठा देती है या फिर कंधों पर रख देती है, जिससे पुरुष अच्छी तरीके से अपना लिंग योनि में गहराई तक प्रवेश करा पाता है। इस पोजीशन को ज्यादातर पुरुष बहुत अधिक पसंद करते हैं। यह सेक्स अवस्था गर्भधारण के लिए भी लाभदायक होती है। शुरू शुरू में स्त्रियों को इस सेक्स पोजीशन में दर्द होता है, किंतु इस सेक्स स्टाइल में लिंग के लिए प्रवेश का अनुपात दूसरे स्टाइल की तुलना में ज्यादा होता है। अगर पुरुष सिर्फ अपनी संतुष्टि का ख्याल रखता है और अपनी पत्नी की कामोत्तेजना को तवज्जो नहीं देता है, तो ऐसी स्त्रियों को गर्भधारण करने में मुश्किलें आती हैं, क्योंकि अगर स्त्री सहवास में चरमोत्कर्ष पर पहुंचती है तो उसका चरमोत्कर्ष योनि की अम्लता को कम कर देता है, जिससे शुक्राणुओं को जीवित रहने में मदद मिलती है। कृपया हमारे चैनल को शेयर, सब्सक्राइब और डी प्लस अवश्य करें। धन्यवाद।